चलिए भई आज का session इस्टार्ट करते हैं देखिए आज हम लोग discuss करने वाले हैं रहील 9 के अंदर syslog server होता क्या है किस पर्पोस के लिए हम लोग syslog server यूज करते हैं और syslog server को हम लोग configure कैसे करते हैं सबसे पहले बात करते हैं कि syslog server का purpose क्या होता है मालनी जी किसी भी organization का एक network है जहां पर हमने switch के दुआरा multiple server machine connect की हुई है FTP, NFS, Samba Apache, PXC और DXC की servers use कर रहे हैं हम लोग किसी भी network के अंदर अब देखे ज़रा सबसे पहले अगर हम लोग बात करें जब भी हम लोग किसी भी server के अंदर कोई भी activity performed करते हैं जैसे कि अगर हम लोग अपनी server machine में कुछ भी install करते हैं remove करते हैं, update करते हैं modify करते हैं, या किसी भी type की setting को change करते हैं या कोई भी activity perform करते हैं तो machine उस activity को record करके अपनी अंदर store कर लेता है मसीन के दुआरा activity जहां पर store की जा रही है, save की जा रही है उसे हम लोग बोलते हैं logs यानि कि logs एक database होता है जिसके अंदर मसीन के दुआरा कोई भी activity store की जाती है that is logs अब अगर बात करें, यहां पर हमारे पास में बहुत सारे servers available है इन सभी server पर जो भी activity की जा रही है कुछ भी install किया जा रहा है, remove किया जा रहा है, update किया जा रहा है, modify किया जा रहा है या किसी भी type दी setting को change किया जा रहा है तो वो activity individual server machine पर ही store की जा रही है logs के अंदर अब अगर हमें किसी भी server machine की activity चेक करनी है कि वही किस machine पर क्या क्या activity की जा रही है, दो तरीके हैं हमारे पास या तो आप उसी server पर manually जाईए और उसकी activity logs के दुआरा चेक कर लीजिए वही अगर आप individual server पर जाते हो, उसके logs को चेक करने के लिए उसकी activity को चेक करने के लिए, यह एक small network के अंदर तो possible है जहां पर आप 5, 10, 15 server यूज कर रहे हैं, वहां पर तो आप individual server पर जाकर individual server के logs चेक कर सकते हो, activity चेक कर सकते हो लेकिन एक large environment पर जहां पर आपकी environment के अंदर या आपकी organization के अंदर hundred, two hundred, five hundred या more than thousands of servers यूज किये जा रहे हैं, अब यार thousands of servers के logs, activity अगर आपको individual server पर जाकर चेक करनी पर जाएं, ये बहुत ही lengthy, बहुत ही time consuming process है, अगर आप individual server की activity, individual server पर जाकर चेक करना चाते हो, तो ये एक बहुत ही lengthy, बहुत ही time consuming process है, तो इसी problem को sort out करने के लिए हम लोग यूज करते हैं, Linux operating system के अंदर, syslog server, देखें, syslog server जो है, वो as a centralized database, यूज किया जाता है, Linux operating system के अंदर, जैसे कि हम लोग, मैंने अभी आपको बताया कि बहुत, individual server machine की activity जो है, logs के रूप में, उसी individual server पर जाकर store होती है, बहुत, अगर मुझे किसी भी server की activity चेक करनी है, logs चेक करना है, तो मुझे उसी server पर manually जाना पड़ेगा, या फिर, आप, अपने network के अंदर, syslog server install कीजिए, syslog server का main purpose होता है, कि network के अंदर, जितनी भी server machine, run हो रही है, उन सभी server machine के logs, store करना, एक centralized location पर, मैं चाता हूँ, मेरे network के अंदर, जितने भी servers, run हो रहे हैं, उन सभी servers के logs, एक centralized server पर आकर store किये जाएं, तो उसके लिए हम लोग करते हैं, syslog server, network के अंदर, जितने भी servers, run हो रहे हैं, उन सभी servers के logs, syslog server पर आकर store होंगे, अगर आप किसी भी server machine में कोई भी activity perform करते हैं, कुछ भी install करते हो, remove करते हो, update करते हो, या किसी भी type की setting को change करते हो, तो वो activity, syslog server पर आकर store होगी, उसका benefit यह होगा कि अगर आपको किसी भी server के logs चेक करने हैं, तो आपको individual server पर जाने की जरुरत नहीं है, आप के वल इसी server के दुआरा, हर एक network की machine, या हर एक server के logs, इसी syslog server के दुआरा check कर सकते हो, कि individual server पर जो भी activity हो रही है, वो आप एक ही server के दुआरा check कर सकते हो, simple सी wording में अगर आपको बताऊं, syslog server जो है, वो Linux operating system के अंदर, especially use किया जाता है, network के अंदर, जितने भी servers हैं, या जितने भी machines हैं, उनके logs store करने के लिए हैं, तो चलिए भई, अब हम लोग discuss करते हैं, कि RHEL 9 के अंदर, हम लोग syslog server कैसे configure करते हैं, देखो RHEL 7 में थोड़ा सा अलग तरीके से syslog server configure होता था, लेकिन RHEL 8 और RHEL 9 में सेम तरीके से syslog server configure होता है, अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाओं, मैं यहाँ पर दो virtual machine यूज कर रहा हूँ, एक है RHEL server के नाम से, जिसे मैं as a syslog server यूज कर देगा, एक है हमारे पास में RHEL client, इसे मैं as a client यूज करूँगा, यानि कि इस client machine के जो logs है, वो मैं इस वाली server machine पर store करना चाहता हूँ, अगर मैं आपको इनकी configuration चेक करा हूँ, यह हमारी machine जो है, on ओ चुकी है, सबसे पहले, मैं आपको इस machine की configuration चेक करा हूँ, सबसे पहले तो आप यहां पर यही देख सकते हैं कि इस machine पर मैंने already RHEL 9 operating system install किया हुआ है, terminal open कीजिएगा, सबसे पहले, इस machine का host name चेक करो, इस machine का host name है, localhost.local. सबसे पहले मैं इस machine का host name चेंज करता हूँ, यानि की computer name चेंज करता हूँ, उसके लिए hostname ctl set hyphen host name, और इस machine, एक से, system ctl space, set hyphen host name space, जो भी आप host name decide करना चाहते हैं, जैसे कि मैं syslog hyphen server, अब अगर मैं चेक करूँ, इस machine का host name, आप यहाँ पर देख सकते हैं, syslog server, एक बार आप टर्मिनल close करके, दुबारा से आप टर्मिनल open कीजिएगा, और अब आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, कि हमारा host name जो है वो apply हो चुपा है, clear है भाई इतना, host name set करने के बाद, अब आप यहाँ पर यह भी देख सकते हैं, कि कि इस machine को मैंने, IP address assign किया हुआ है, 100.100.100.1, already मैंने IP address भी assign किया हुआ है, के साथ साथ, अगर आप यहीं पर देखें, yum repo list, इस machine पर मैंने already yum server भी configure किया हुआ है, दो चीजे हमेशा याद रखना, मैंने IP address already assign किया हुआ है, yum server already configure किया हुआ है, ताकि मैं syslog server से लेटिर जो packages है ना, उसको मैं install कर सको, तो यह तो हो गया हमारा syslog server, एक हमारे पास में है Rheal Client के नाम से virtual machine, इस Rheal Client machine के logs store करना चाता हूँ, मैं syslog server पर, तो यहाँ पर भी सबसे पहले मैं, इस machine पर मैंने already Rheal 9 operating system ही install किया हुआ है, terminal open करेंगे, सबसे पहले मैं इस machine का भी host name change करता हूँ, अभी के लिए host name क्या है, जो default होता है localhost.local domain, तो host name ctr, set hyphen host name, नहीं, simple रख लेते हैं, client1, अब host name चेक करें, host name इसलिए दिखा रहा हूँ, ताकि आप server machine पर check कर सको, कि हाँ actual में उसी client machine का ये, या उसी server machine का ये logs है, terminal को close कीजिएगा, दुबारा से terminal open करो, host name अब आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ से भी आप देख सकते हैं, कि हमारी machine का host name एपलाई हो चुगा है, अब, इस client machine को भी, मैंने already IP address assign किया हुआ है, 100.2, एक बार connectivity चेक करते हैं, क्या ये client machine, syslog server से, ping कर रहा है, 100.1NOS server का IP address, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, मस्क परीके से ping कर रहा है, यादि कि दोनों के connectivity मस्क तरीके से बनी हुई है, मैंने सब कुछ पहले किया हुआ, अब मैं हर इक practical के लिए, सारी चीज़े एक एक करके बोड़ी नहीं start करूँ जा रहा, ये सब कुछ मैंने किया हुआ है, ये साथ साथ यम रेखो लिस्ट, इस पर भी मैंने यम सर्वर ओर्डी इंस्टॉल किया हुआ है, याद हर इक practical के लिए, मैं क्या हर इक प्रेक्टिकल के लिए, क्या मैं यम सर्वर डेली की configure करूँगा, पोसिबल ही नहीं है, सब कुछ readymate है मेरे पास, प्लियर राइट ना, चलते हैं जरा, syslog server मसील करूँगा, अब सबसे पहले हम लोग, syslog server का package install करेंगे, तो उसके लिए, yum install space, are syslog, are syslog, से related जितने भी packages हैं, वो install कर दिये जाएं, type करके enter की press कीजिए, ये देखो जड़ा है, rsyslog से related बहुत सारे packages available हैं, और ये कुछ dependencies हैं, total कितने packages हैं, 25, confirmation purpose के लिए आप ypress कीजिएगा, ताकि rsyslog से related सभी packages install कर दिये जाएं, command note down हो गई, फोड़ा से जल्दी हाँ चला हो, package install करने के बाद, अब हम लोग syslog server की configuration file के अंदर चलेंगे, root partition के अंदर atc directory में, rsyslog.conf के नाम से file में लेगे, इस file के अंदर चलिएगा, और यहाँ पर line number बहुत ही ध्यान से देखो, line number 30 में आईगेगा, देखो, एक चीज़ ध्यान रखना, configuration file की condition बता रहा हूँ, जिन lineों से पहले, यह has का symbol आया हुआ है ना, तो समझ लीजेगा कि वो line disable condition में है, इसको हम लोग, जिस line से पहले, यह has का symbol होता है ना, हम लोग उसको बहुते हैं कि यह line, commented condition में है, यानि कि disable condition में है, इस line के अंदर, जो भी configuration है ना, वो disable condition में है, तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, आपको वैसे ज़्यादा कुछ नहीं करना है, insert mode में जाईएगा, line number 30 को, uncomment कीजिएगा, line number 31 को भी uncomment कीजिए, line number 30 और 31, दोनों को आप uncomment करेंगे, अब actual में इन दोनों line में है क्या, यहाँ पर आप देख सकते हैं, UDP, disable condition में था, पहले हमने UDP को enable किया, अब UDP के लिए, जो syslog server है, वो किस port number पे operate हो रहा है, 514 पर, इसी तरह, वह UDP के, UDP के port number 514, जो है, वो syslog server के लिए रिजर्व है, इसी तरह यहीं पर अगर देखें, TCP भी disable condition में है, और TCP की condition में भी port number 514 पर ही, इसी तरह सर्वर operate होता है, तो आपको 30, 31, 35, और 36, आपको करना कुछ नहीं है, इन चारो लाइन को आप uncomment करेगे, यानिके इन चारो लाइन को आप enable करेगे, या skip, colon, write and quit, यानिके इस फाइल के अंदर आपने जो भी changes किये हैं, वो save कर दिये जाएंगे, save करने के बाद आप क्या करेंगे, system, ctl, space, restart करना है, किसे पार्सिस लोग, डैमन को, restart करने के बाद, आप इससे enable कीजिएगा, permanent भी आपको enable करना है, चाहे तो अब आप, इस डैमन का status भी check कर सकते हो, आप यहाँ पर देख सकते हैं, अब यह enable condition में आ चुका है, और running condition के, clear है इतना, इतना करने के बाद, अब हम लोग क्या करेंगे, syslog server किस port नमबर पे operate हो रहा है, udp और tcp के 514 port नमबर पे operate हो रहा है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, fireball-cmd space-permanent-add-port, port नमबर 514, किसके लिए TCP के लिए, fireball में add करना है, इसी तरह, udp के लिए भी 514 port नमबर fireball में add करेंगे, अब देखो, fireball में हमने add क्यों किया, मैं चाता हूँ, syslog server से related, जितना भी traffic generate को, fireball उसे always allow करें, अब fireball होता क्या है, किस purpose के लिए हम लोग fireball यूज करते हैं, यह हम लोग आगे चलके discuss करेंगे, एक डो दिन के अंदर ही, then fireball के अंदर आपने जो भी changes किये हैं, उन्हें आप apply करने के लिए fireball को reload कीजिएगा, ताकि fireball के अंदर आपने जो भी changes किये हैं, वो apply हो सके आगेगा, इतना करने के बाद, verify करने के लिए, net state-tunlp space pipe लगाके, grab कीजिएगा किसे 514 port number हो, और आप यहांपर देख सकते हैं, TCP और UDP के लिए 514 port number, listen condition में हैं, यानिके यह proper काम कर रहा है, प्लिए रहे इतना, आगया को सिर्यार, यह वाला है, यह वाला हाँ, पर्मनेंट इनेबल, आपने इस डैमन मैनेजमेंट या सर्विस मैनेजमेंट वाला टोपी किया था, पिर रहने तो, तसली से कड़ाया हूँ, पर रहे हैं, इसलिए बोल्ट आउवाई कि यह जो पिछले हमारी कुछ टोपिक्स गए हैं ना, यम सर्वर, डैमन मैनेजमेंट, आई-पी कॉनफिग्रेशन और दो-तिन टोपिक और विद है, यह पूरे लाइनेक्स में अब काम आने वाले हैं, पूरे लाइनेक्स में यही काम आएगे, क्लियर है इतना सभी कुछ, चलते हैं, अब क्लाइन्ट मसीन पर, यानि कि वो सर्वर मसीन या वो क्लाइन्ट मसीन जिसके लोग, जिसकी एक्टिविटी मैं रिकोर्ड करना चाता हूँ, सिस्लोग सर्वर पर, अब यहां पर सबसे पहले अगर आप क्नेक्टिविटी चेक कीजिएगा, क्या ये क्लाइन्ट मसीन सिस्लोग सर्वर से पिंग कर ला है, मस तरीके से कनेक्ट है, इतना करने के बाद, आप लोग वापस, रूट पार्टिशन की अंदर, एटीसी डारेक्टि की अंदर, आप सिस्लोग कौन फाइल के अंदर चलिएगा, इस फाइल में आने के बाद, सबसे लास्ट में चले जाएए, सबसे लास्ट में, अब यहां पर ख्यांस से आँख खोल के देखेगा जड़ा, अगर आप एक पर्टिकुलर सर्वर की एक्टिविटी, मालिजी इस सर्वर मसीन पर, इस क्लाइंट मसीन पर, या इस सर्वर मसीन पर, आपने मेल सर्वर इंस्टॉल किया हुआ है, और आप चाते हैं कि मेल सर्वर से रिलेटिड जितने भी एक्टिविटी हैं, जितने भी लोग्स हैं, वो मैं स्टोर करना चाता हूँ, सिस लोग सर्वर पर, तो मेल सर्वर से लिमिट जितने भी लोग्स हैं, वो सभी स्टोर कर दिये जाएंगे, सिस लोग सर्वर पर, या फिर आपने इस सर्वर मसीन पर, ख्रॉन सर्वर इंस्टॉल किया हुआ है, ख्रॉन सर्वर, तो क्रॉन डोट स्टार, तो क्रॉन सर्वर से烊लेटिड जितने भी लोग्स हैं, वो इस्टोर किये जाएं 100.1 वाली मसीर पर 100.1 यह हमारे सिस्लोक सर्वर का IP अट्रेंस है भाई कहने का मनी किये है कि अगर आप एक पर्टिकुलर सर्वर के लोग सिस्टोर करना चाहते हैं अपने सिस्लोक सर्वर पर इस तरह आप यहां पर एंट्री डाल देजिए लेकिन अगर आए चाहते हैं कि इस मसीन पर A to Z जो भी एक्टिविटी परकूण की जाए A to Z जाए वो किसी भी सर्वर से रिलेटिड रहे हो यूजर को डिलीट कर रहे हो गुरुप कर रहे हो गुरुप को रिलेम कर रहे हो केमिकम निगे लिए अगर आप A to Z इस मशीन पर जो भी एक्टिविटी पखों की जा रही है उन सभी एक्टिविटी से रिलेटिड जो भी लोग्स जनरेट हो रहे हैं मैं चाहता हूँ उन सभी लोग्स को सिसलोग सर्वर पर इस्टोर किया जाए तो A to Z एक्टिविटी के लिए आप क्या करेंगे इस्टार डोट इस्टार नई लाइन के अंदर आकर आप इस्टार डोट इस्टार का मिनिंग होता है A to Z जो भी एक्टिविटी परफॉर्म की जाए उन सभी के लोग्स स्टोर किये जाए 100.1 वाली मसीन पर पियर है इतना skip, colon, write and quit टाइप करके आप एंटर की प्रेस कीजिएगा इतना करने के बाद अगेन सिस्टम CTL री स्टार्ट करेंगे और सिस्लोग डैमन को एक बार री स्टार्ट कीजिएगा री स्टार्ट करने के बाद उसे आप पर्मनेंट इनेबल कीजिएगा सिस्लोग सर्वर की देमन को के साथ साथ fireball-cmd space-hyphen-permanent इने यह री फाइपन हाइपन एड हाइपन कोर्ट टीसीपी पाइप मोट इन cook एंड यूडीपी बिश्टा-इनदर आपने जो भी चेंजिस किये हैं उन्हें एपलाई करने के लिए reload command यूज कीजिए गा syslog server और ये client machine हमारी ready हो चुकी अब इस machine पर मैं कुछ activity करता हूँ कुछ activity यानि के जैसे की user add space मैं जंपू के नाम से एक user create करता हूँ create हो गया इसी तरह इस machine पर मैं पप्पू के नाम से एक user create करता हूँ फिर मैं क्या करता हूँ pass wd space चंपू user का password decide करता हूँ password match नहीं हुआ जान बूज के फिर से फिर से password match नहीं हुआ password do not match activity कर रहा हूँ जान बूज के फिर से अब की बार password successfully match हो गया इसी तरह group add space इंडिया के नाम से मैंने एक group create किया यानिके मैंने अपनी machine पर कुछ activity perform की है अब मैं यह verify करना चाहता हूँ क्या इस machine पर जो activity की गई है क्या वो syslog server पर इस्टोर हुई है या फिर young space install space httpd से related जितने भी packages हैं वो install किये जाएं यह ज़स्ट मैं activity कर रहा हूँ ताकि मैं यह आपको verify करा सकूँ इस machine से पर जो भी activity की जा रही है वो सभी की सभी activity से related जो भी logs है वो हमारे syslog server पर जाकर store हुए है बाद में आप आराम से सभी commands को दोख कर लीजिएगा अब चलते हैं जरा syslog server वाली machine पर यह verify करने के लिए क्या उस machine के logs हमारे syslog server पर आकर store हुए है चाहे तो आप यहां पर verify भी कर सकते हैं मैं इस time पर syslog server वाली machine पर available है अब अगर आप logs चेक करना चाहते हैं कि भई logs यहां पर आकर store हुए अगर आप logs चेक करना चाहते हैं ना तो आपको logs जो मिलेंगे root partition के अंदर VAR directory के अंदर log directory के अंदर secure नाम की file में मिलेंगे जल्दी कीजिए हो गया आगे बड़े अब देखो यहां मैं line number यह है October 22 यह तो बहुत पुरानी हो गई डेट आज डेट देख लिए 15 मार्च आज कितनी डेट है यह 15 मार्च पंदरे मार्च छे बज़कर 10 मिनट छे सेकिंड पर local host नाम की machine पर यह तो खेर नहीं है उस machine का नाम क्या रख्याता हमने यह देखो जो client 1 से related यह देख रहे हो ना पंदरे मार्च छे बज़कर 29 मिनट 46 सेकिंड पर इस client 1 नाम की machine पर user add command हिट हुई जिसके द्वारा हमने एक चंपू नाम का user create किया फिर से again एक another command हिट हुई user add के नाम से ही पपू नाम का user create किया गया देन फिर client 1 वाली machine पर ही pass wd command हिट की गई multiple time password not match password not match यह हुआ था न फिर उसके बाद में password match हो गया था multiple time मैंने वो command हिट की थी हर एक command की हर एक activity की logs आये आपर के साथ साथ फिर मैंने अठारे बज़कर 30 मिनट 44 सेकिंड पर same client 1 machine पर ही मैंने group add नाम की command भी हिट की थी किसलिए इंडिया नाम से group create करने के के साथ साथ फिर हमने अपाचे package भी install किया था अगर आपको कुछ याद हो वो जो मैंने young server के दुआरा अपाचे package httpd package install किया था अपाचे server का package होता है clear है question याद रखिएगा phone मत जाईएगा सारी चीज़े आप यहां पर देख सकते हो वह या तो आप इस तरह एक एक करके देख लीजिए या फिर आप grab command यूज कीजिए किसके लिए client1 root partition के अंदर VAR के अंदर logs के अंदर अब देखो ज़रा वहती simple सा funda है client1 server machine के जितने भी activity है वो सारी मुझे यहां पर एक साथ दिखाड़ते जाए तो वहां पर एक एक line में आपको जाकर चेक करने की ज़र्णत नहीं पड़ेगी इसलिए इसलिए मैंने बोला था graph command पूरे linux में यूज की जाएगी concept clear है तो यह था हमारा RHEL 9 के अंदर हम लोग syslog server कैसे install करते हैं और configure करते हैं घले हुआ झाल झाल